Hello everyone, welcome to FitFood and health. मैं हूँ डाइटिशियन Neena Seth. तो एक दिन बाद Shivratri है, तो आज मैं एक बहुत ही टेस्टी स्वीट रेसिपी लेकर आ गई हूँ जिसका आप प्रशांत भी बना सकते हैं। और ये रेसिपी जो है मैं बिना मिल्क के कस्टर्ड बनाकर आपको दिखाने वाली हूँ, क्योंकि थोड़ा सा सीज़न चेंज हुआ है और कुछ कुछ ठंडी चीज़ें भी हमें खाना अब अच्छा लगने लगा है। तो ये न्यूट्रिशियस कस्टर्ड मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाए जब मैं वीडियो अपलोड करूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे ऐसे हेल्दी हेल्दी अपडेट्स लेकर आती रहती हूँ। तो मैं बनाकर दिखाती हूँ आपको ये टेस्टी न्यूट्रिशियस कस्टर्ड, जिसके लिए आपकी बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगने वाली है, कोई दूध गर्म नहीं करना है। तो चलते हैं मेरे साथ किचन में, तो देखते हैं ये कैसे बनता है। तो कस्टर्ड बना रहे हैं जिसके लिए मिल्क और कस्टर्ड पाउडर दोनों ही नहीं लिया है। बहुत ही अच्छा ये फलाहारी कस्टर्ड बनने वाला है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो से ढाई कप मखाने सोक कर दिए हैं। और ये देख सकते हैं आप, एक घंटे के बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। साथ में ही पंद्रह बीस कैश्यू नट सोक किए हैं और ये भी बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। अब दोनों का ही हमने वाटर निकाल देना है और उसको इस तरीके से मिक्सर में डाल के ग्राइंड करना है। इसमें हम कोई पानी यूज़ नहीं करेंगे, बहुत ही थिक सा एक पेस्ट बनाएंगे। और मखाने आपको पता ही है कि ये कैल्शियम और प्रोटीन में रिच होते हैं, बोन हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। काजू में होता है एसेंशियल फैट। और साथ में ही ये सैफरॉन है, पानी में डाला है। साथ में ही एक चुटकी मैंने इसमें चावल में डालने वाला ऑरेंज कलर डाला है, तो कस्टर्ड का कलर अच्छा आएगा। तो ये देखिए कस्टर्ड वाले कलर का पेस्ट बन गया है। तो हमने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, बस सैफरॉन वाटर ही यूज़ किया है। तो इतना ही थिक आपने पेस्ट बनाना है सबसे पहले। और उसके बाद इसी पेस्ट में हम अकॉर्डिंगली पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। करीब डेढ़ कप पानी मैंने इसमें डाला है। तो इसमें अब हम आधा कप पानी और डाल देते हैं। तो ये डेढ़ कप पानी पूरा हो गया है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे मैं देसी खांड डाल रही हूँ। ये मैंने सफ़ेद वाली देसी खांड ली है, ये वाइट कलर और क्रीम कलर दोनों में ही मिलती है मार्केट में, और ये बहुत ही अच्छी होती है आपकी हेल्थ के लिए। आप यहाँ पे मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अब हम कवर करके फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए रख देंगे। ऐसा करने से ये और भी अच्छा थिक हो जाएगा और टेस्टी भी लगेगा। तब तक हम कुछ फ्रूट्स भी कट कर लेंगे। तो मैं ग्रेप्स को कट कर ले रही हूँ और साथ में एप्पल और बनाना को भी मैं कट कर लूँगी। आपके पास जो भी फ्रूट्स हो आप उसे डाल सकते हैं। मैं इसे थोड़ी सी ही देर में बाहर ले आई हूँ, आप इसे दो घंटे तक रखें कम से कम, तो ये बहुत ही अच्छे से थिक हो जाता है। और इसमें सारे ही फ्रूट्स डाल के आपने जो है इसको फ्रिज में वापस रख देना है और ये बहुत ही थिक और अच्छी कंसिस्टेंसी का हो जाता है और ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है। और इससे हमें फ्रूट्स भी मिल जाते हैं और आप इसका प्रसाद भी बना सकते हैं। ये आप किसी भी व्रत में खा सकते हैं क्योंकि इसमें कस्टर्ड पाउडर नहीं है जो कि अनाज होता है। तो व्रतों में सब लोग अनाज नहीं खाते हैं, तो ये कस्टर्ड सभी व्रत में आप खा सकते हैं। इसके ऊपर मैंने डाल दिए हैं थोड़े से पोमोग्रेनेट सीड्स भी। कैसे भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं, आप इस पर ड्राई फ्रूट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी और न्यूट्रिशियस कस्टर्ड बन गया है। तो आपने देखा ये कस्टर्ड कैसे बना, दूध भी नहीं डाला है और फिर भी कितना टेस्टी और थिक बना है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएं शिवरात्रि पे और आप इसे किसी भी व्रत में खा सकते हैं। अभी navratri भी आ जाएंगे कुछ टाइम बाद, तो उसमें भी आप इसे खा सकते हैं। आप इसे किसी व्रतवार में खा सकते हैं। और जिन लोगों को लैक्टोज इंटॉलरेंस है, दूध नहीं पी सकते हैं, वो भी इस रेसिपी का मज़ा ले सकते हैं। तो ये बिना दूध का बना हुआ कस्टर्ड आप बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो शिवरात्रि की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। मिलती हूँ जल्दी ही एक नई रेसिपी के साथ। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमेशा खुश रहिए।